तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ias unpad पर। और आज मैं आपको बताऊंगा कि divisibility rule, अभी divisibility rule हमेशा ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके सवाल पर जो क्वेश्चन आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट आते हैं। अगर आपको divisibility rule याद है तो आप आराम से ये पता लगा पाएंगे कौन सा नंबर किस नंबर से डिविजिबल हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम divisibility rule है, मैंने टेबल बना चुका हूँ यहाँ पे टाइम बचाने के लिए। अब देखिए, अगर आपको पूछा जाए कि कौन सा नंबर है जो divide हो जाए टू से, तो क्या करना है आपको, उसका रूल क्या होता है, जब यूनिट डिजिट उसकी क्या हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, एट हो, जीरो। एग्जाम्पल कैसे, यूनिट डिजिट कितना है ये, या तो जीरो है, यहाँ पर सिक्स, ठीक है। तो ये कंडीशन फॉलो कर रही है, हाँ कर रही है, क्योंकि यूनिट डिजिट इसकी टू भी है और जीरो भी है, ठीक है, सिक्स भी है, ठीक है। अब कैसे आप पता लगाओ कि यूनिट डिजिट इसकी जीरो है और सिक्स है, तो मतलब टू से divide है, तो इसका मतलब ये हमारा सही है, ठीक है। उसके बाद आपका पूछा जाएगा कि अगर थ्री से डिविजिबल है कि नहीं, कैसे मालूम पड़ेगा, तो sum of digit divided by three, मतलब जब हम डिजिट का सबमिशन करेंगे, ठीक है, तो वो divide होना चाहिए थ्री से। कैसे, दो प्लस एक प्लस छः, छः सात आठ नौ, क्या नौ डिविजिबल है थ्री से? हाँ है, थ्री थ्री से नाइन होता है, हाँ भाई, तो ये हमारा नंबर डिविजिबल है थ्री से, ठीक है। पूरा थ्री हंड्रेड एटीन क्या डिविजिबल है थ्री से, देख लेते हैं, तीन और एक चार, आठ और चार बारह, तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाय थ्री, हाँ भैया ये डिविजिबल है, तो ये भी हमारा डिविजिबल है, ठीक है। तो ये हमारा रूल भी हमको याद हो गया। उसके बाद फोर में क्या होता है, फोर नंबर जब बोला जाए कि आपको divide है कि divide कर सकता, डिवाइडेड बाय फोर है कि नहीं कोई नंबर, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लास्ट के दो डिजिट है जो भी फॉर्म हो रही है वो divide हो जाएगा फोर से। देखो लास्ट के दो डिजिट कौन सी है, जैसे यहाँ पर ये सिक्सटीन बन रही है और यहाँ पर सिक्सटी फोर बन रही है। क्या फोर के टेबल में सिक्सटीन आता है? हाँ, फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, फोर फोर जा सिक्सटीन अगर इसको काटेंगे तो मतलब ये नंबर पूरा नंबर भी, पूरा वैल्यू भी फोर से डिविजिबल है। क्या ये नंबर डिविजिबल है? देखिए फोर के टेबल में सिक्सटी फोर आता है, फोर वन जा, फिर बचा फोर सिक्स जा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, राइट, तो वन एट सिक्स फोर भी फोर से डिविजिबल है, तो ये आपको यहाँ पे याद हो गया। उसके बाद फाइव में तो आराम से आपको मालूम यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, या तो जीरो होना चाहिए या फाइव होना चाहिए। यहाँ पर जीरो है, फाइव है, जीरो है, तो ये भी हमको याद हो गया, ठीक है। उसके बाद हम सिक्स पे आते हैं। सिक्स का अगर ऐसा है कि अगर कोई कहा जाए आपको कि सिक्स से कोई नंबर डिविजिबल है कि नहीं, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा कि वो नंबर या तो टू से और थ्री से दोनों से एक साथ डिविजिबल हो रहा है कि नहीं। देखिए if a number divisible by two and three together, कैसे, जैसे दो सौ सोलह टू से divide कर, सबसे पहले देखते हैं टू हंड्रेड सिक्सटीन, क्या ये टू से डिविजिबल है? हाँ, हमने देखा था कि अगर टू से डिविजिबल होने के लिए कंडीशन क्या है कि यूनिट डिजिट या तो टू फोर सिक्स एट जीरो आना चाहिए, तो यूनिट डिजिट क्या है सिक्स, हाँ भैया सिक्स है, तो ये टू से तो डिविजिबल है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि टू हंड्रेड सिक्सटीन थ्री से भी डिविजिबल है। थ्री से कंडीशन क्या थी कि हमारा नंबर सम ऑफ डिजिट कितना आना चाहिए डिविजिबल है थ्री से, तो छह सात आठ नौ, हाँ भैया नाइन, तो नाइन हमारा डिविजिबल है थ्री से। इसका मतलब ये क्या बोल सकते हैं, जब टू और थ्री से दोनों से डिविजिबल है तो ये नंबर पूरा सिक्स से डिविजिबल है, तो क्या लिखेंगे हम, सिक्स से डिविजिबल है, ठीक है, ध्यान रखना। अब सेवंथ का क्या बोलता है, difference between double of unit digit. देखना सेवंथ का बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आ, मतलब अच्छा है, क्योंकि इससे लोग भूल जाते हैं, गलती कर देते हैं। Difference between double of unit digit. अब देख सबसे पहले डिसाइड करना यूनिट डिजिट कौन सी है, थ्री, थ्री हमारी यूनिट डिजिट है, ध्यान देना ये यूनिट डिजिट है थ्री हमारे थ्री फोर्टी थ्री में।
Double of unit digit and number form by rest digit. देखो थ्री है हम यहाँ पे थ्री, इसमें से इसका डबल करा हमने, थ्री इंटू टू सिक्स हो गया। इस सिक्स में से अगर मैं माइनस करूंगा इस रिमेनिंग नंबर को, मतलब जो नंबर थ्री को छोड़ के बन रहा है, क्या बन रहा है थर्टी फोर, अगर इसको माइनस करने पर जो वैल्यू आ रही है, क्या आ रही है सिक्स में थर्टी फोर में सिक्स गया तो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट बोलो माइनस ट्वेंटी एट, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, साइन से हमें कोई मतलब नहीं। क्या ये सेवन से डिविजिबल है? हाँ भैया सेवन से डिविजिबल है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो मतलब ये पूरा नंबर हमारा कैसे सेवन से डिविजिबल है। ध्यान देना यहाँ पर भी कैसे है, अब ये वन है, ठीक है, वन का मल्टीप्लाई कितना हो टू, इस टू में से अगर मैं माइनस करता हूँ थर्टी सेवन को तो क्या आता है थर्टी फाइव, क्या थर्टी फाइव डिविजिबल है सेवन से? जी हाँ है, सेवन फाइव ज़ा, तो ये मेरा आंसर आ गया क्या कि दोनों ही नंबर मेरे डिविजिबल हैं सेवन से, तो ये मेरा वैल्यू आंसर समझ में आ गया, ठीक है। उसके बाद आता है कि आठ से, आठ में क्या कहता है कि number form by last three digit, last three digits का जो नंबर अगर फॉर्म हो रहा है वो डिविजिबल हो एट से। कैसे है देखो ध्यान से देखना, nine seven one two eight, इसमें लास्ट थ्री डिजिट कौन सी है वन ट्वेंटी एट, तो वन ट्वेंटी एट का एट से डिविजिबल है, देख लेते हैं एट से डिविजिबल है कि नहीं। एट वन जा एट, फिर बचा चार, एट सिक्स जा फोर्टी एट, हाँ भैया एट से मेरा जा रहा है वन ट्वेंटी कितनी बार सिक्सटीन बार, तो मेरा पूरा नंबर किससे डिविजिबल है एट से डिविजिबल है, ठीक है, आया समझ में। सेम यहाँ पर भी टू फोर्टी, अगर टू फोर्टी की बात करूँ तो एट थ्री जा थर्टी, थर्टी टाइम्स जाएगा, एट से अगर divide करता हूँ तो लास्ट के थ्री डिजिट जब एट से divide है तो पूरा नंबर भी मेरा फाइव टू फोर जीरो भी एट से डिविजिबल है, ये याद रखना। उसके बाद नाइन आया, sum of digit divided by nine. अब नाइन का क्या रूल है कि जितने भी डिजिट है उनका सबमिशन अगर नाइन से divide हो जाए, देखना कैसे, five plus seven plus six, five plus seven plus six क्या आया पाँच सात बारह, बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह क्या अट्ठारह डिवाइडेड है नाइन से? जी हाँ डिवाइडेड है नाइन से, तो क्या आ जाएगा आपका एटीन divide बाई टू, तो ये डिविजिबल है, तो पूरा नंबर भी आपका नाइन से डिविजिबल है, ठीक है। सेम इसे सेवन ट्वेंटी नाइन के टेबल में, ठीक है, ये तो, ये तो क्यूब ही हो गया नाइन का, आपको मालूम होगा। उसके बाद टेन, टेन में क्या होता है यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए जीरो, आपको मालूम है hundred, one eight nine zero, seven eight seventy, इसका तो कोई दिक्कत ही नहीं, आपको याद होगा। इलेवन में हमेशा ध्यान रखना difference of sum of odd place and sum of even place is zero और मल्टीपल ऑफ इलेवन। मतलब अगर कोई नंबर है तो आपको मालूम है ये यूनिट डिजिट है, ये क्या होते हैं यूनिट यूनिट यूनिट, जैसे मान लो कोई नंबर है तो ये क्या हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात है ये value one two three four five six seven आपको दिख रहा होगा। तो ये मान लो इसको नंबर ले लिया मैंने, ऑड ले लिया, आ, ये वन नंबर है, ठीक है, ये इवन, ये ऑड है, ये इवन है, ये ऑड है, ये इवन है, ये ऑड है, ये इवन है और ये ऑड है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ sum of odd place, sum odd का सम कर लेता हूँ, one plus six, odd odd digit का सबमिशन कर रहा हूँ, one plus six plus zero plus आपका टू, ठीक है, तो क्या आया छः सात आठ नौ, नौ आया। और इसका क्या आया इवन प्लेस का थ्री plus one plus five कितना है? पाँच, छः, सात, आठ और नौ। क्या इन दोनों को माइनस करने पे जीरो आ रहा है? हाँ आ रहा है। तो मेरी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। ये कहना है इलेवन का कि अगर जो भी नंबर सबमिशन हम करें और उसकी वैल्यू अगर जीरो आए या मल्टीपल ऑफ इलेवन आए तो ये नंबर पूरा डिविजिबल है किससे? इलेवन से। तो होप आपको ये समझ में आया होगा divisibility rule, क्योंकि इसके वजह से बहुत से क्वेश्चन बनते हैं और अच्छे क्वेश्चन आते हैं। अगर ये आपको थोड़ा सा ध्यान है तो हम जाहिर सी बात है आराम से क्वेश्चन निकाल लेंगे। तो ये तो मैंने आज आपको समझा दिया है, इसे अच्छे से याद कर लेना है। कल से हम इससे क्वेश्चन करेंगे, दो दिन ल-, सलंग लगातार इससे क्वेश्चन करेंगे ताकि आपको दिमाग में पूरी तरह से बैठ जाए divisibility rule, ठीक है। होप आपको समझ में आया, समझ में आया तो यार जोरदार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो आपके अपने चैनल ias unpad को। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।